महा शिवरात्री के दिन शिवलिंग पर समर्पित कर देना यह एक बेलपत्र और उसके बाद उसे बेलपत्र को उठा कर घर लेकर आना इस बेलपत्र के उपाय जान कर आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, यह शिवलिंग पर चड़ा हुआ बेलपत्र आपकी हर समस्या का समाधान हो सकता है। कैसे आपकी सारी समस्याएं पल भर में ही दूर हो सकती है। यह वे तरस रही हैं, जिनको पुत्र प्राप्ति की कामना है। साथ ही इस वीडियो में जो उपाय मैं आपको बताने जा रहे हैं, वह बेल पत्र वाला उपाय इसको आप कर लेना है। इससे आपको शीग्र से शीग्र मन चाही संतान प्राप्त होगी। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो तुरंत सब्सक्राइब करके पास वाला बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, ताकि आपके निजी जीवन से जुड़ी हुई हर समस्या का समाधा, जो मैं रोज बताता हूँ, प्रिदेव का वास माना जाता है, यानि कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश का इसी के अंदर वास होता है, उनका स्वरूप माना जाता है, इसे इसलिए बेल पत्र से बहुत ज्यादा फायदे होते हैं, शायद आप लोगों को मालूम ना हो, अगर किसी व्यक्ती का शव बे वही बताने जा रहा हूं, और खासकर उन बहनों के लिए बताने जा रही हूं, जिनको संतान सुख की प्राप्ती नहीं हो पा रही है, अगर किसी व्यक्ती को शुगर की बीमारी है, और वह पांच बेल पत्र शिवलिंग पर चड़े हुए उतार करके खा लेता है, के इस द बेल पत्र शिवलिंग पर चड़ा हुआ नित्य प्रति दिन खाता है, तो एक महीने लगातार तो उस व्यक्ती का गठिया और चर्म रोग जड़ से समाप्त हो जाता है, इसी प्रकार आखों के लिए भी यह बहुत ही चमतकारी माना जाता है, लेकिन आज मैं इस वीडियो म संतान की प्राप्ति होगी, जो आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करने वाली संतान होगी, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले शिवलिंग के पास जाना है, और बेल पत्र टार्गेट के जो तीनों पत्ते होते हैं, उनके उपर आपको तिलक करना है, शिवलिंग पर तिलक कर भगवान शंकर से संतान सुख के लिए प्रार्थना करनी है और पूजा करने के बाद उस बेलपत्र को घर लेकर आ जाना है। आपको सोमवार के सोमवार करते रहना है जब तक कि आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो जाती है। शिवरात्री के दिन इस उपाय को अवश्य करना चाहिए। महा शिवरात्री और पुत्रदा एका दशी के दिन आपको क्या करना है शिवलिंग से। आपको दो बेल पत्र उठा कर ले आने हैं और एक बेल पत्र को स्त्री को वहीं पर शिवलिंग के पास में ही मतलब मंदिर से ही ग्रहन कर लेना है। उसको चबा चबा कर खा लेना है और आपको एक उपाय करना है और जो दूसरा बेल पत्र है अगर आपका पती साथ नहीं है अगर घर पर आपके पती नहीं है तो आप उनके लिए घर पर बेल पत्र लेकर आ जाएं और एक बेल पत्र उनको खाने के लिए दीजिए ताकि व वही आपको संतान सुक की प्राप्ति निष्चित होती है, देखिए जिन भी हमारी माताओं बहनों को संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है, संथान नहीं है या फिर पुत्र नहीं है, तो उनको बस यही करना है कि सोमवार के, सोमवार आप मंदिर में जाएं, वहीं पर बैठ दोस्तों, अगर जैसे नित्यप्रती, अगर आप यह बेलपत्र नहीं मिल पाता है, आपको तो आप सोमवार के दिन पांच बेलपत्र या आप खुद चढ़ाएं या दूसरे का चढ़ा हुआ आप ले लें, आपको पांच बेलपत्र लेकर उनको पीस करके थोड़ा सा बना लेनी है और नित्यप्रती आपको एक-एक गोली खानी है, और यह उपाय आपको तब तक करना है, जब तक कि आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पाती। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा उन माताओं बहनों के साथ जरूर शेयर कीजिए, जो संतान सुख की प्राप्ति होगी। और पास वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ ओम नमशिवाए। झाला बेले लादा जरूर जच जजिए, जरूर मिलते हैं ती हैं जरूर इस वाला इस वाला बेल नमशिए। झाल झाल